इस इस रुद्रा वेलकम टो मैं यूटूब चैनल स्केच नोट आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ग्रेड लाइन मेथड का यूज़ करके हम ड्राइंग कैसे बनाते हैं बहुत सारे प्रोफेशनल जो आर्टिस्ट होते हैं जो कमिशन आर्ट बनाते हैं वो लोग भी ग जब बनाते हैं तो तीन तरह से फॉलो करते हैं इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट टूल है एक आपको स्केल चाहिए और यह ब्लाक और वाइट जो है फोटो कॉपी मैं करवा के लाया था इस फोटो का फिंट्रों के करवा के लाया हूं इसके उपर हम लोग को खिचनी है स्क्वैर में जैसे कि माल लिजिया आप अगर यह एक एक सेंटिमीटर या एक एक इंच या दो-दो सेंटिमीटर का स्क्वैर बनाओगे रेफरेंस पिच्चर के उपर उसके एकॉर्डिंगली आप यहां पर कितना भी बड़ा स्क्वैर बना सकते हो वह बनेगा अगर हमाली जिन पर 2 सेंटिमीटर का स्क्वैर बनाते हो उसके उपर तर जरूरी नहीं कि आप यहां पर दो सेंटिमीटर यह बनाइंगे अगर आपको इस इतना ही बडाएं में पर बनाव पर साथेखलन blossom स्कते हो लेकम अगर आप इसको पूसी बड़े व्लप पर बनाना जाओगे तो आप बना सकते हो तो मैं अभी रेफरेंस पिचर के अपर पहले हम लोग जो है स्क्वेर में लाइनिंग कर लेते हैं उसके बाद हमारे वाइट पेज पर हम लोग लाइनिंग करके क्या से ड्वाइंग बनाएंगे मैं बताता हूं तो लाइनिंग बनाता हूं यह दो-दो सेंटिमीटर का जो है मैं डिस्टेंस ले रहा हूं यूज कर रहा हूं ताकि आप लोगों को दिक्कत मज जाए दिखने में जितना छोटा स्क्वेर लेंगे उतना बारिकी में बनेगा अच्छा बड़ा स्क्वेर लोगे तो आपका कुछ-कुछ येगे पर क्या मि सब्सक्राइब कर रहा हूं रिड्लाइन खीच लिया है अब आप देखेंगे तो यह जो डो सेंटिमीटर का जो यहां पर डिस्टेंस है यहां दिखा देता हूं वाइट पेस्पे दो सेंटिमीटर गएंड़ मैं ने आ पे लिया है इस फैर ठीक है ऐसा स्क्वैर लेना है आप अगर चाहो तो इस पर मार्किंग कर सकते हो जैसे 123 का नंबर लिख सकते हो 1234 ऐसे इसी के कॉडिकली हमको अपना आठ शुरू करना है देख लिए जैसे कि इनकी जो हेर लाइन यहां से स्टार्ट हो रही है तो मैं इसको वहीं से बनाता हूं जो की वन और तू के थोड़े से सिमलर पास में है तो मैं यहां से इसका लाइन खेच रहा हूं यहां पर बाकी जो हाइलर से हलकल के लाइन बिखरे हुए जो हेर से उसको हम लोग लास्ट में सब टच करेंगे टचिंग करते समय उसको जो हम लोग कंप्लीट करेंगे अभी जो हैं ऐसा तो मैं अगर इस पे नंबरिंग कर दे रहा हूं जलली मैं नहीं करता पर आप लोग को बतानी के लिए कर रहा हूं वन तो त्रिए फोर फाइब सेवें एट और इसमें भी मैं तो हमने कर दिया कि दो हो फाइब और 11 तो यह देख लीजिए हमने शुर्वात किया है वान और टू के भी से उसका है लयना स्टार्ट हो रहा है तो मैंने वहाँ पर देखो फ्रिया एंधिली मैंने है वहां पर लाइन खीज दिया जैन उसका उसका जो मांग है वह हलका सा यहां पर आया हुआ है और यहां से टिवाइड होगा है तो मैं इसको फिर दरूगा जो ब्लैक पिक्चर है तो उसमें अच्छे से हुआ करना नहीं है इसके वीज़े से आप लोग देख नहीं पाओगे इस डार के रिया को यहां पर मोबाइल में होगा तो मोबाइल में एक एप के थुकर आप का यूज़ कैसे करना वह भी मैं आपको बता दूगा इसी वीडियो में आप से आप ग्रीड लाइन कैसे करेंगे आप कैसे स्केच करेंगे देख लिजिए आप जब बनाना चालू करो गया से ग्रीड लाइन्स के साथ तो धेरे देरे आपका जो सोचने का तरीका है जो प्रस्पेक्टिव है देखने का आर्ट को आप थोड़ा थोड़ा बदल जाएगा इंप्रूमेंट आएगा आपके आर्ट में तो हो सकता है कि आप बिना ग्रीड लाइन के भी आप बनाना चालू करो और प्रैक्टिस करना ज़रूरी है जितना और यह करोगे उतना चाहा आप आएगा अगा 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 इस आप यह अब यह मैं अभी अपने हाथों के नीछे पर मुझे रखना चाहिए सेफटी के लिए तकि इस पर जो है दाग ना पड़े मैंने भी रखा नहीं है जब मैं इस पर लेयर वास्काम करना चालूरी है करूंगा तो मैं एक पेपर रखंगा ताकि कलर जो है जो है तुद्धर फैले मत अगया है के छे नमबर के पास से इनका हेल में कंप्रीट हो रहे तो मैं यहां से बना रहा हूँ है छोड़े चोड़े पॉइंड से जैसी कि यहां पर रिलाइन बना हुआ है डार्क डार्क तो वहां पर आपकर पंट पैसकते हो तक कि जब आप बना ओगे तो वहां पर थ्वड़ा डार्कि देना है वो डिमांडर में डा सबस्क्रोब भाront goed जब भी आप बनाओगे तो आपको यह ध्यान देना ज़रूरी है जब ग्रीड लाइन मेटर का यूज़ करोगे जब आप किसी बॉक्स के पास पेंसिल पर यूज़ करके उसको बना रहे हो तो आपको इसी बॉक्स के एकॉर्डिंग मेजर्मेंट को ध्यान देना है उसके हिसाब से आपको ध्यान देना है कि जब यहां साथ लाइन खीचे तो वह लाइन तक जारी है वह लाइन को टच कर रही है और यह बॉक्स से वह लाइन कितने दूर पर बना हुआ है तो आप भी आपने जो बना रहे ड्रॉइंग उसमें भी जो आपको ध्यान देते चेक करना पड़ेगा जैसे कि देखिए अभी जो आईबाव लाइन का यहां से बना है मतलब यहां यह लाइन के बाजू से ऐसे गया हुगा है तो उसको इसा बनाते हुए देखते हुए एक तम इजैक्टली हमको बनाना है करना है यह बन गया हमारा आउटलाइंग अब इसके कॉंडिल के हमको इस पर वर्क करना है मैंने जैसे बताया था कि आप चाहोते बॉक्स वाइस आप यहां देरे-देरे कंप्रीट करते हुए ऐसा जा सकते हो या फिर आप लेयर वर्स कंप्रीट कर सकते हो लेयर वर्स कंप्रीट कर तो पर को आपको धोड़ा सा एक बार कली करना है या तो आप पैंसिल का ग्रेड शेंज कर लें एक बना रहा हूं लाय इस था फूर रे किसा है सब्सक्राइब हर टो इस पर अपने के उन्हींद कर लेंगे रirie करने के बाद तरह थे दरो आप ओरना चाव कि यहां पर मैंने एक तक आपको ब्लेंद्ग तूल्स के बारों बताया था उसको घूज़ी भी उसकर है स्पाव को पॉर्ट बैर से आप लेगंधर में व्लेंडR के साथ तीέλमे के साथ एयर बत कर सकते हुए आपको देखे-देखे अलग अलग तूल से यूज करते हुए या तो ब्रस करते हुए आपको छोप चोटे एलिया को कवर करना है एक और वीडियो में आपको डिटेल्स के साथ तुरा आपको बताऊंगा कि आपके कौन से तूल कहां एक्जाट्ली यूज करना है मैं कैसे आप चाहे वाल पर भी बना सकते हुए आप इसी मेथर का यूज करके आपको यह ध्याम देना यह पिक्चर जित्ती बड़ी है इसके अकॉर्डिनली मैंने यहां दो सेंटीमेटर का गैप लिया एक बॉक्स बनाया स्क्वेर वाला तो आप चाहो छोटी पिक्चर हो तो करके आप बड़े बड़े मानलों एक-एक इच कभी स्क्वेर बनां के आप बना सकते हो जितना बड़ा बनानाया आपई इस बिश्त विल्पांस कि बना बनाकी आप जो है आड बना सकते कर दो तो यह है अभी फिलाल के लिए तो फ्री हैंड स्केच है इस पे अगर आप अपना पेंसिल का ग्रेड बदनते बदनते जब इसको डार्क बनाते जाओगे तो वह धीरे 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 रिलस्टिक आर्ट में तब्दिल हो जाएगा